दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम हिंदुस्तान की सबसे खतरनाक धान की वैरायटियों के बारे में बताएंगे। जैसा कि धान की बुआई का समय नज़दीक आ रहा है, वैसे वैसे किसानों को धान के बीज को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंता में है। आखिर वो अपने खेतों में कौन सी वैरायटियां लगाएं जिससे कि रिकॉर्ड उत्पादन मिले। दोस्तों आमतौर पर यह कहा जाता है कि जैसा बीज लगाओगे वैसी ही फसल तैयार होगी। यदि आप अच्छी क्वालिटी का बीज लगाओगे तभी आप रिकॉर्ड उत्पादन मिलेगा। तो आखिर वो कौन सी खतरनाक वैरायटियां जो कि हमें अपने खेतों के अंदर लगानी चाहिए। दोस्तों यदि आपने ये वाला वीडियो पूरा देख लिया तो आपको अन्य वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में आपको बेहतरीन वैरायटियों के बारे में बताया जाएगा। तो पहले सबसे नंबर पर हमने जो वैरायटी लिया हुआ है दोस्तों, पायनियर की अट्ठाईस पी सड़सठ या पायनियर कंपनी की सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली वैरायटी है किसान भाइयों। यदि इस वैरायटी के कुछ खास बिंदुओं की बात करें जिसके कारण यह वैरायटी सबसे ज़्यादा चर्चित वैरायटी है, तो पहले साल का रिकॉर्ड देखें तो इस वैरायटी ने सबसे खतरनाक उत्पादन दिया था। तो तो इस वैरायटी की रोपाई की बात करें तो आप 10 जून से 20 जुलाई तक इस वैरायटी की नर्सरी लगा सकते हैं और धान की नर्सरी लगाते वक्त आपको 6 से 7 केजी बीज की आवश्यकता पड़ेगी। इस वैरायटी की खास बात यह है दोस्तों कि इसके एक पौधे से हमको लगभग 15 से 20 कल्लों की संख्या देखने को मिल जाती है। इस वैरायटी के पौधे का तना काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है, इसके कारण यह वैरायटी बिल्कुल नहीं गिरती। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो किसान भाइयों काफ़ी कम रोग आते हैं और प्रति एकड़ पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमको 30 कुंटल से 36 कुंटल उत्पादन निकाल कर दे सकती है। दूसरी खास वैरायटी की बात करें तो पूसा बासमती 1886, ये वैरायटी इस साल की पूसा बासमती की एक रिसर्च वैरायटी है। इस वैरायटी को यदि किसान भाई ट्रायल के तौर पर लगाता है तो वह बहुत ही अच्छा उत्पादन निकाल कर देगी। इस वैरायटी के बीज की नर्सरी डालते वक्त 6 से 7 किलो बीज प्रति एकड़ आवश्यकता होगी। इस वैरायटी के पकने की अवधि की बात की जाए तो यह वैरायटी पकने में थोड़ा सा अधिक समय लेती है। यह वैरायटी 140 से 150 दिन के अंदर पककर आ जाती है। इस वैरायटी का जो दाना होता है वह पकने में बिल्कुल भी जड़ता नहीं है। दाना मोटा वजनदार दाना टूटता नहीं है। इस वैरायटी के चावल को खाने में सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाया जाता है। खाने में इसका चावल बहुत ही स्वादिष्ट होता है। बात करें इस वैरायटी के उत्पादन की तो यह वैरायटी से आप 28 से लेकर 32 कुंटल तक उत्पादन निकाल सकते हैं। दोस्तों तीसरे नंबर की बेहतरीन वैरायटी के बारे में बात करें तो आप सवाना की 134, दोस्तों यह वैरायटी बहुत ही बेहतर उत्पादन निकाल कर दे सकती है। दोस्तों इस वैरायटी के पौधे की हाइट की बात करें तो लगभग 105 से लेकर 110 सेंटीमीटर तक हाइट देखने को मिल जाती है। इस वैरायटी की खास बात यह है किसान भाइयों की कम पानी में अधिक पैदावार निकाल कर देगी और एक पौधे से अधिक से अधिक कल्लों का फुटाव होगा। एक प्रति एकड़ वैरायटी के बीज हमको 6 से 7 केजी आवश्यकता होगी। फाइनली दोस्तों इस वैरायटी के पकने की अवधि की बात की जाए तो यह वैरायटी 130 से 140 दिन में पककर आ जाती है। तो दोस्तों अब चौथे नंबर की सबसे खतरनाक वैरायटी की बात करें तो दोस्तों नंदी की 333 वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। या दोस्तों मध्यम अवधि में पककर तैयार होने वाली वैरायटी या लगभग 120 से 130 दिन में पक कर आ जाती है। इस वैरायटी की नर्सरी लगाने के लिए हमको 6 से 7 केजी बीज की आवश्यकता होती है। इस वैरायटी के रोपाई की बात की जाए तो 20 जून से लेकर 25 जुलाई तक इस वैरायटी की रोपाई कर सकते हैं। इस वैरायटी में रोग काफ़ी कम लगते हैं। बीएलबी और ब्लास्ट जैसे रोगों के प्रति सहनशील वैरायटी है। इस वैरायटी का दाना काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है, इसका दाना टूटता नहीं है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट चावल होता है। बात करें इस वैरायटी के उत्पादन की तो हमको वैरायटी यह 30 कुंटल से 35 कुंटल तक उत्पादन निकाल कर दे सकती है। तो दोस्तों अंतिम व लास्ट वैरायटी के बारे में जानने से पहले यदि आपने हमारी वीडियो को अभी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अंतिम व लास्ट वैरायटी के बारे में बात करें तो पांचवें नंबर पर हमने जो वैरायटी लिया हुआ है किसान भाइयों, शक्तिवर्धक की चंद्रमुखी वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। या दोस्तों पिछले साल की एक रिसर्च वैरायटी है, इस वैरायटी का रिकॉर्ड उत्पादन प्राप्त हुआ था और इस वैरायटी का चावल है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत, चावल टूटता नहीं है, खाने में काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट है। इस वैरायटी के पौधे की हाइट की बात की जाए तो 105 से 110 सेंटीमीटर होती है। यह वैरायटी रोगों के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशील वैरायटी है। यह वैरायटी मौसम के अनुसार बनाई गई वैरायटी है। कम पानी में भी यह वैरायटी एक अच्छा उत्पादन निकाल कर दे सकती है। इस वैरायटी को आप देश के किन किन राज्यों में लगा सकते हैं तो आप पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश आदि राज्यों में इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। फाइनली दोस्तों इस वैरायटी के उत्पादन की बात करें तो इस वैरायटी से आप लगभग 30 कुंटल से 36 कुंटल तक उत्पादन निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ चुनिंदा वैरायटी, यदि आप अपने खेतों में इन्हें लगाते हो तो खतरनाक और रिकॉर्ड उत्पादन निकाल कर देंगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान।